Now let's move to third point, third point में कुछ अपने जाने पहचाने set हो गए, जैसे set of natural numbers, natural numbers, natural numbers तो discrete values आती है, जैसे natural number में एक आएगा, फिर दो आएगा, फिर तीन आएगा, दो के बाद सीधा तीन आएगा, दो और तीन के बीच में कुछ नहीं आएगा, ठीक है, तो curly bracket use करने पुड़ेंगे कि भी discrete values आली, तो इसके अंदर क्याएगा, one, two, three, four, ऐसे करते है, dot, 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 ये हो जाएगा, इस dot, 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 dot का आता ही जाएगा, infinite तक, ठीक है, तो अगर मैं पूछू करे, कितने element हैं इसके अंदर, तो ऐसे ही नहीं कि हम गिनके बताने के, एक, दो तीन, चार, फिर हम बोलें, चार है, ऐसा थोड़ी नहीं, आगे dot, dot क्यों लगाया है, कि इसी pattern पर आगे चलता चला जाएगा, तो कितने element हैं इसके अंदर, infinite, infinite number of elements है, ठीक है, और usually denote हम कैसे करते हैं, capital N से, या फिर हम इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, कि ये सारे positive integers हैं, one, two, three, three, four, सारे integers हैं, and positive है, zero positive नहीं होता, zero नहीं आएगा, तो उसको हम ऐसे भी denote करते हैं, आई तो integer के लिए, और plus का मतलब का है, positive integers, ठीक है, तो ये हो गया, set of natural numbers, और इसी को हम क्या बोलते है, set of positive, ये ठीक है, integers, ये तो चलो हमारा A part होगी, फिर हम B part बोलें, कि set of, say, whole numbers, whole numbers, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें कुछ नहीं, बस zero और आजाएगा, positive integers से आएगे सारे, बस zero और intrude हो गया, extra, ये चार तक लिखने का कोई ऐसा, कोई rule नहीं है, कोई रिवाज नहीं है, ये तो हम ऐसी लिखने, पास तक लिख दिया, ठीक है, ये set of whole number हो zero extra आ गया, तो इसको हम denote कैसे करते हैं, डबलू से, डबलू का उनला का है, set of whole numbers, और तरीका क्या है, इसको denote करने का, कि I plus ले लिया, सारे positive integer, और उसमें अलग से एक element zero और add कर दिया, add कर दिया मतलब union ले लिया, क्योंकि set के terms में बात कर रहे हैं, तो ये ऐसे और ले लिया, ठीक है, और इसके बहुत सारे नामें, इसको हम ऐसे ही बहुत सकते है, set of non-negative, negative integers, ठीक है, non-negative का मतलब नहीं, ठीक है, non-negative का मतलब positive नहीं होता, अगर मैं बोलू को non-negative का क्या मतलब, और अगर तुमने बोला कि positive, तो गलत बोल दिया, क्योंकि 0 भी थो होता है, non-negative का मतलब नहीं होगा बस, तो फिर क्या होगा, या तो positive होगा, या 0 होगा, ठीक है, तो positive बोलना और non-negative बोलना तोनों में अंतर है, non-negative में 0 भी आएगा, positive में 0 नहीं आएगा, ठीक है, तो इसको हम ऐसे ही लिख सकते है, i minus, i minus, इसका मतलब क्या है, पहले वाला i क्यों लिखा है यह set of integers, उसके बाद यह i- क्यों लिखा है, कि हमने सारे negative integers हटा दिए, तो अगर negative integer हटा दिए, तो क्या बच गया, 0 बच गया, and 1, 2, 3, 4, यह सब बच गया, तो वह लिखा हुए, तो whole number को non-negative integers भी बहुत सकते हैं, set of non-negative integers, ठीक है, natural number, natural number हो ग हो गया, अब आते हैं, अपने c-point पर, set of negative integers, तो नाम सी पता लगदा है, negative integers मुल जो नेगेटिव, तो वह हो जाएगा, minus 1, minus 2, minus 3, and dot, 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 ठीक है, तो यहाँ पर हमने ऐसे उल्टा क्यों लिखा है, उल्टा इसे लिखा है, कि set लिखते समय, generally हम छोटे value से बड़े value की तरफ लिखते है, ठीक है, तो minus 3, minus 2, minus 1 में तो minus 1 बढ़ा है, तो वह आ गया ना चीए, इसलिए, ठीक है, तो यह अगर मैं left hand side पर ऐसे जा रह लिख सकते है, i minus का बना गया है, negative integers का set, ठीक है, उसके बाद फिर d part आया, set of integers, set of integers, वह हो गया, i, i से denote करेंगे, यह ठीक है, this, z से भी denote करते हैं, कुछ लोग, यह ठीक है, वह क्या हो जाएगा, 0 के आगे तो 1, 2, 3, 4, ऐसे जाएगा, infinite तक, और 0 से पहले, minus 1, minus 2, ऐसे ही धार जाएगा, minus infinite तक, यह सब होगा, set of integers, ठीक है, यह तो, again, मैं तो revise कराने के लिए जल्लेल दी पढ़ा रहा हूँ, यह सब तो, शाहिद पहले से हाना चाहिए, फिर e part क्या होगा, अगर मैं लोगा, set of non positive, non positive integers, integers, तो वह क्या है, set of non positive, positive नहीं होना होगा, तो क्या होगा, अगर positive नहीं होगा, यह तो negative होगा, यह 0 होगा, तो एक तरीका तो यह है कि हम लेगें लिग दिया, minus 3, minus 2, minus 1, and 0, 0 अर आगया negative के साथ में, और तरीका क्या क्या है, कि integers में से हमने सारे positive integers अटा धी, i प्लस अटा धी, ठीक है, और तरीका क्या है, कि नेगेटिव इंटीजर के साथ साथ एक जीरो और ले लिया यह तीसा तरीका होगा है ऐसे भी बोल सकते है ठीक है बस I think समझ में आ गया होगा अच्छा यह मैंने पहली बोल दिया कि नॉन पॉजिटिव यह ठीक है डाज नॉट इंप्लाए नेगेटिव यह ठीक है नॉन पॉस्टिव का मतलब क्या होगा कि निगेटिव यह ठीक है प्लस जीरो नेगेटिव भी आएगा एंड जीरो भी आएगा ठीक है यह हो गया फिर हमारा आगे एफ दाट इस सेट ओफ रियल नंबर कि रियल नबर को हम किसेट्रोंड घरिएंगे। और इसके अंदर क्या होगा माइनस इंफुन इंफनि तक कि अ सारे अलिमेंट आ जाएगे। इस बार default opening bracket आता है ठीक है क्योंकि infinity एक notion है अगर मैंने को ये बोलना है कि आगे बढ़ाते ही चला जाओ positive side पे कितना भी ले लो ठीक है तो इतना बड़ा बोलने की बजाए हम ये बोल सकते हैं कि infinity तक जा रहा है वैसे infinity खुद define नहीं है infinity is not a number तो अगर number नहीं है तो उस पर close तो कभी आई नहीं सकता close लगाने का मतलब तो हम ये बोलेंगे ये number 20 में है तो वो तो number ही नहीं है वो तो as a notion use करते है ठीक है तो infinity पे और minus infinity पे हमेशा ही by default open bracket ही आएगा ये ठीक है ये याद रखा ठीक है set of real numbers आगया उसको हमने r से denote किया तो मतलब ये तो पूरा real line आगया ये ठीक है पूरा real line कुछ भी नहीं बचा उसके बाद g part अगर हम बोलें set of positive integers ये ठीक है तो set of positive integers सारी positive integers नहीं integer तो होई कहा है positive real numbers ठीक है तो उसको किस से denote करेंगे r plus से positive का मतलब यागया 0 के आगया आगय वाला 0 खुद नहीं आएगा 0 positive नहीं होता तो अगर set के टांस में लिखेंगे तो ये open 0 से infinity दगाएगा 0 पे open लगा है ये note करने वाला चीज़ है क्योंकि 0 खुद included नहीं है इसमें ठीक है और next point क्या देगा set of मालने मैंने बुला non negative real numbers ठीक अब इसका मतलब क्या है कि set of real numbers जो negative नहीं है negative नहीं है मतलब उसमें 0 भी आएगा और positive भी आएगा तो ये पूरा भी आएगा और एक extra 0 भी आएगा extra 0 अलग से union बनाने की बजाए हमने यहीं include कर दिया तो 0 पे close लगा दिया तो अब इसके अंदर 0 भी आगया और 0 के आगे वाले सारे number आगए ठीक है और इसको denote कैसे करेंगे एक तो हम ऐसे बुल सकते है r minus r minus मतलब पहले वाला जो r लिखा है उसका मतलब set of real numbers दूसरे वाला जो r minus लिखा है उसका मतलब क्या है कि real numbers में से हमने सारे negative हठा दिये negative real numbers हठा दिये यह ठीक है या फिर हम इसको ऐसे वो सकते हैं सारे positive number ले लिए और एक 0 और ले लिए अलग से ऐसे भी इसको लिख सकते है ठीक है बाकी तो अब h के बाद क्याएगा i तो set of negative real numbers यह ठीक है उसको कैसे दिनोट करेंगे r minus से और set के हिसाब से वो क्यातना हैगा minus infinity से 0 open ठीक है i के बाद क्याएगा j वो आदेगा set of non negative real numbers सारी फिर गलती हो गया non negative तो बोल दिया पहली इस बार क्या बोले non positive non negative यहां बोल दिया अल्रड़ी non positive ठीक है तो non positive गलती है positive नहीं तो positive नहीं तो फिर क्या तो फिर 0 और negative तो मतलब यही set आ जाएगा बस इसमें 0 और आ जाएगा तो minus infinity से 0 पर और close लगा दिया ठीक है या फिर हम ऐसे वो सकते है real number में से सारे positive वाले अठा दिये तो अपने आप 0 बच गया and negative बच गया और negative के साथ 0 और ले लिया ठीक है बहुत बोल दिया क्या है